हे गाइस, देखोगे सारे जहाँ से अच्छा केमिकल शेयर हमारा, ना मौका मिलेगा दोबारा, है कि नहीं? मैंने फर्स्ट वीडियो बनाया जिसमें मैंने आपको बताया है कि 10-15 ऐसे केमिकल स्टॉक हैं जो 40, 30, 20 मतलब बहुत ज़्यादा गिरावट में देखने को मिल रहे हैं। बिल्कुल अच्छे अच्छे केमिकल स्टॉक हैं, लेकिन सारे जहाँ से अच्छा एक ऐसा केमिकल स्टॉक है जो ऑल टाइम हाई पे है और अच्छा रिटर्न दिए जा रहा है। और आज की डेट में मैं क्या ही बताऊँ, मतलब आज के डेट में बड़े-बड़े एनालिस्ट भी स्टॉक को रिकमेंड कर रहे हैं खरीदने के लिए। मैं नहीं रिकमेंड कर रहा हूँ, याद रखिएगा यहाँ पर कोई भी चीज़ इस चैनल पे नहीं आपको रिकमेंड किया जाता, नहीं आपको एडवाइस किया जाता। चीज़ें आपके सामने रखा जाता, पॉइंट आपके सामने रखा जाता कि क्या सही और क्या गलत है और क्या चीज़ें, बिजनेस कैसा है और ये कैसा है वो कैसा है करके। बात समझ में आ रही है आपको? तो जो स्टॉक हमारे पास था और हालांकि हमारे पास जितने भी लोग हैं लोग हैं सभी लोगों ने बेनिफिट उठाया है इस स्टॉक से और आज के डेट में भी वो स्टॉक बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है। तो ये जो कंपनी है केमिकल के लिए काम करती है। आ, बहुत सारे टाइप के केमिकल हैं जो मतलब जो है बड़ी बड़ी कंपनी जो है यहाँ से खरीदती है केमिकल, एक रॉ मटेरियल से थोड़ा सा एंड प्रोडक्ट बनाती है और बड़ी बड़ी कंपनी को सप्लाई करती है। अभी कंपनी का देखो, किसी भी कंपनी के बारे में हम क्या करते हैं, प्रेजेंट जान लेते हैं, प्रेजेंट, हाँ अभी से पास्ट में अच्छा किया तो फ्यूचर में भी अच्छा करेगा करके, ठीक है। लेकिन मुझे लगता है कि एक बार फ्यूचर के बारे में भी देख लेना चाहिए कि कंपनी करना क्या चाहती है, है कि नहीं है। एक क्या होता है कि एक कंपनी फ्यूचर में भी अच्छा करना चाहती है तो हम उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे फ्यूचर प्लान, कंपनी बोल रही है कि हर साल कंपनी बहुत सारे न्यू प्रोडक्ट लॉन्च करते रहती है, तो तीन से पाँच नए प्रोडक्ट जो है लॉन्च करना चाहती है कंपनी हर साल। और ये काफ़ी अच्छा जो है कंपनी एक्सपोर्ट पर भी ध्यान देना चाहती है। जितना ज़्यादा कंपनी एक्सपोर्ट करेगी, देखो देखो मैं आपको बताना चाहता हूँ, कंपनी डोमेस्टिक में प्रोडक्ट बेचे या ना बेचे कोई मतलब ही नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर कंपनी एक्सपोर्ट कर रही है, मान लेते हैं 90% कंपनी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट कर रही है, बहुत प्राउड वाली बात है ये हमारे लिए, क्योंकि कंपनी जितना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेगी उतना ज़्यादा कंपनी को बेनिफिट होगा। इंडिया में तो चलेगा ही चलेगा भाई, यहाँ तो सेल कर ही सकती है आराम से, यहाँ पर तो गवर्नमेंट ने कोई गवर्नमेंट कुछ की तरफ से कुछ प्रॉब्लम ही नहीं हुआ, क्योंकि सारी कंपनी चल रही है करके। और उसके साथ साथ ये कंपनी जो है अच्छा खासा पैसा भी खर्च करना चाहती है। जैसे यहाँ पर बताया जा रहा भाई थ्री हंड्रेड करोड़ ये अपनी कैपेसिटी को इंक्रीज़ करने के लिए। तो ये केमिकल सेक्टर है, मतलब ये बताना चाहती है कि कुछ नए प्रोडक्ट भी लॉन्च करेगी, पैसा भी खर्च करना चाहती है आने वाले फ्यूचर के लिए। प्रमोटर्स ने अपनी हिस्सेदारी भी बढ़ाई थी, देख लीजिए फोर्टी वन परसेंट से फोर्टी फाइव परसेंट, यहाँ पर आपको डेट भी दिया गया है, देख लीजिए, आप चाहो तो देख लीजिए, फोर्टी वन परसेंट से फोर्टी फाइव फाइव परसेंट। तो ये भी एक अच्छी खबर है, प्रमोटर्स हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं। और जब कंपनी आर एन डी करती है, रिसर्च एंड डेवलपमेंट, मतलब कि कंपनी जब कोई पैसा कमाती है तो आर एन डी के लिए भी कंपनी कुछ पैसा रख देती है साइड में रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि वहाँ से कंपनी नए प्रोडक्ट बनाएगी। तो होता क्या है ना कि सपोज मान लेते हैं कि आईफोन एक बहुत बड़ी कंपनी है और आप भी एक बहुत अच्छा मोबाइल बना रहे हो, लेकिन आईफोन किसी न किसी तरीके से आपको बीट करेगा, क्योंकि उनके पास कैश फ्लो बहुत है, कैश फ्लो बहुत है, वो किसी को कॉम्पिटिट करने के लिए कितना भी पैसा खर्च कर सकते हैं, इतना याद रखिएगा, ठीक है ना।
तो ये होता है कंपटीशन। अब सपोज मान लेते हैं कि आप जो काम कर रहे हैं वो हर बार कुछ ना कुछ नया कर देते हैं, तो आईफोन नहीं कर पाएगा, नहीं कर पाया। जैसे और भी सारे केमिकल हैं, लेकिन ये क्या करते हैं हर बार कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ, यहाँ पर देखो हर बार कुछ ना कुछ ये क्या करते हैं, ये नए नए प्रोडक्ट है, ये हर बार कुछ ना कुछ नया प्रोडक्ट लाते हैं Market में, तो और सारी जो केमिकल कंपनी है वो इनको फॉलो नहीं कर पाती है। बात समझ में आ रही है? तो क्या होता है कि ये कंपनी इस वजह से आगे रहती है, हर बार कुछ इनोवेट करने की कोशिश करती है। कंपनी जो है बताया जा रहा है गुजरात, नोएडा, जम्मू कश्मीर, जम्मू कश्मीर में कंपनी का जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी बताया जा रहा है seven thousand metric ton per annum, ठीक है, मैट्रिक टन पर एनम आपको बताया जा रहा है। कंपनी के पास कितना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है, मतलब five thousand two hundred dealers, और मतलब ये क्या होता है कि कहाँ कहाँ कंपनी काम कर रही है, एटीन स्टेट में देख सकते हो। मतलब इनके पास स्टिल अभी बहुत सारा अपॉर्चुनिटी है जहाँ पर ये अपने बिजनेस को अच्छी तरीके से फैला सकते हैं और इंडिया के कोने कोने में जा सकते हैं। उसके बाद एक्सपोर्ट तो बहुत सारा रास्ता बचा ही हुआ है। इनके पास अच्छे खासे क्लाइंट भी आपको देखने को मिल जाएंगे। यूपीएल जैसे क्लाइंट इनके पास आपको देखने को मिला, हालांकि और तो बड़े बड़े हैं, लेकिन सोचो जब यूपीएल जैसे क्लाइंट यहाँ पर हैं तो बहुत अच्छी कंपनी है, क्योंकि यूपीएल का मतलब निफ्टी फिफ्टी का सबसे बड़ा, मतलब इंडिया का सबसे अच्छा स्टॉक यूपीएल केमिकल सेक्टर का। और जिस कंपनी के बारे में बात करूँ उसका नाम है बेस्ट एग्रो लाइफ, 1658 रुपीज़ पे चल रहा है। आज के रेट में ये स्टॉक जो है 1.92% तक का जो है तेजी दिखाया है, ऑलमोस्ट 2%। ये तो हो गया। अब कंपनी के कुछ ऐसी चीज़ें होते हैं जो आपको देखना चाहिए। फाइनेंशियली कंपनी का इनकम स्टेटमेंट, और होता क्या है कि लोग क्या देख लेते हैं, हाँ कंपनी का इनकम स्टेटमेंट तो ठीक है, क्या ठीक है भाई, कैसे पता चलेगा कि ठीक है, कंपनी प्रॉफिट में है तो ठीक है और कंपनी लॉस में है तो ख़राब है, ऐसा नहीं होता, याद रखिएगा ऐसा नहीं होता। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ, देखो एक इंसान की सैलरी टेन थाउजेंड है, एक इंसान की सैलरी ट्वेंटी है, लेट से अभी मैं आपको बताना, यहाँ पर और एग्जांपल देता हूँ, थर्टी हो गया, फिफ्टी हो गया, कोई एक लाख रुपए कमाता है। अब बताओ अच्छा क्या है, ख़राब क्या है? लोग बोलेंगे सबसे अच्छा तो एक लाख है, क्योंकि ये एक लाख है। क्यों अच्छा है भाई? ये क्या दस हज़ार जो ये कमा रहा है, क्या ये गलत क्यों है? क्यों गलत है? ये भी तो प्रॉफिट ही कर रहा है ना भाई, ये भी तो कमा रहा है, ये भी अर्न कर रहा है। अब लोग बोलेंगे सर ये ज़्यादा अर्न कर रहा है ना टेन थाउजेंड से, टेन थाउजेंड से ज़्यादा वन लाख होता है, वन लाख ज़्यादा अर्न कर रहा है तो ये ज़्यादा अच्छा। हाँ ये चीज़ें सही है। जब लोगों को ना मतलब जनरल नॉलेज बहुत है, लेकिन यही जनरल नॉलेज को आप स्टॉक Market में पुट करोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पूछिए क्यों? क्योंकि बहुत सारे केमिकल स्टॉक है जो टेन थाउजेंड रुपीज़ कमाती है, बहुत सारे केमिकल स्टॉक है जो वन लाख रुपीज़ कमाती है। तो हमें वन लाख वाला तो स्टॉक खरीदना चाहिए ना जिसका बैलेंस शीट बहुत मजबूत है। तो पाँच से दस कंपनियों को कंपेयर करो, सबका बैलेंस शीट अच्छा ही होगा भाई, सबका बैलेंस शीट अच्छा ही होगा, लेकिन आप दस कंपनियों को यहाँ पर कंपेयर करो, देखो कि नहीं भाई ये दस बैलेंस शीट में से ये कंपनी सबसे ज़्यादा अच्छा है, ये कंपनी हालांकि ये भी ठीक है लेकिन इससे भी ज़्यादा अच्छा ये है, ये भी है ओके, ये ठीक नहीं है, ऐसे करके आप देखो। बात समझ में आ रही है ना? लोग बोलेंगे सर मैंने इनकम स्टेटमेंट चेक कर लिया, इनकम स्टेटमेंट के साथ साथ मैंने क्या चेक कर लिया, बैलेंस शीट चेक कर लिया, कैश फ्लो चेक कर लिया, सब ठीक है, सब ठीक है, लेकिन भाई किससे ठीक है? क्या दूसरी कंपनी से अच्छा है? इंडिया में जितनी बड़ी बड़ी कंपनी का उससे ठीक है? तब चीज़ों को समझो कि हाँ अब ये चीज़ हमारे लायक है खरीदने के लिए। तो ये बैलेंस शीट वगैरह है, बैलेंस शीट को भी आप समझो, देखो कंपनी अपना असेट बढ़ा रही है, लाइबिलिटी घटा रही है कि नहीं, या फिर दोनों बराबर चल रहा है। यहाँ पर देख लीजिए कंपनी का लाइबिलिटी इस बार ज़्यादा बढ़ा है वन सेवेंटी परसेंट और असेट केवल वन सिक्सटी परसेंट है। तो ये आपको दूसरे कंपनियों के साथ भी कंपेयर करके देखना है। कैश फ्लो स्टेटमेंट भी आपको चेक करते रहना है। कैश कितना है कंपनी के पास, कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी कितना है कंपनी के पास, बिल्स रिसीवेबल कितना है कंपनी के पास, हो सकता है बिल्स पेबल भी हो कंपनी के पास, है कि नहीं? ये सारी चीज़ें आपको देख के रखना है। और रिजर्व कितना है कंपनी के पास, कितना रिजर्व एंड सरप्लस कितना है, प्रमोटर्स के पास हिस्सेदारी कितना है, कंपनी का बुक वैल्यू, ये सारी चीज़ें आपको जानना है। बहुत सारी चीज़ें हैं। एक स्टॉक को रिसर्च करने में तीन महीने ऐसे ही नहीं लग, नहीं लग जाते हैं। तो कंपनी अच्छी है, बिल्कुल अच्छी है। और ये स्टॉक मैं तब से बता रहा हूँ जब ये स्टॉक आठ सौ रुपये के समथिंग में गया था, तो, तो जो अच्छा है वो बिल्कुल अच्छा है। चीज़ों को और डीप समझिए, फिर देखिए क्या सही है क्या गलत है। और अगर आप स्टॉक Market में नहीं हो तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपने डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।